जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। अंग्रेजों की हालत बद से बदतर हुई, U.K GDP Economy.
हाँ, तो कोरोना के बाद यूके हो या जो अंग्रेज कंट्रीज इतने हैं वो अभी ढंग से मतलब सह नहीं पाए, क्योंकि उस समय जब से उसकी Economy गिरी उसके बाद वो रिकवर नहीं हो पा रही। लाइक मेहनत करनी पड़ेगी, हो जाएगी Economy में, कोई टेंशन की बात नहीं है। लेकिन चलिए दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं और आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगी। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर comment आप जरूर कर दीजिएगा
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी नॉलेज शो में। तो दोस्तों, Britain on the verge of collapse. जी हां, ब्रिटेन अब ढहने के कगार पर पहुंच चुका है, क्योंकि ब्रिटेन में वही हो रहा है जो अब से कुछ सालों पहले तक भारत में हुआ करता था। जी हां, वहां पर भी अब राजनीति देश हित पर भारी पड़नी शुरू हो गई है। ऋषि सुनक जो एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर जो कि रिफॉर्म लाने वाला था, देश को आर्थिक तबाही से बचाने वाला था, वो अब अपनी सत्ता बचाने के चक्कर में देश को अंधकार में धकेल रहा है। और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आप खुद ही खबर देख लीजिए। दरअसल रिपोर्ट निकलकर सामने ये आई है कि इस साल की शुरुआत में ही ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हो गई थी। मतलब जैसे कि भारत की GDP रफ्तार 7.6% है प्लस में, यानी कि 7.6% की रफ्तार से हमारी GDP बढ़ रही है, लेकिन इनकी अर्थव्यवस्था कॉन्ट्रैक्ट यानी कि घटना शुरू हो गई थी। GDP ग्रोथ माइनस में चली गई थी लगभग 0.1%। लेकिन उसके बाद उम्मीद जताई जा रही थी कि ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था संभल जाएगी, क्योंकि इनके पास एक अच्छा प्राइम मिनिस्टर है, एक ऐसा प्रधानमंत्री है जो इकोनॉमिक्स को समझता है और देश की GDP को वो संभाल ले जाएगा और फिर से ब्रिटेन दो ढाई या कम से कम 3% की रफ्तार से पॉजिटिव में बढ़ने लगेगा। लेकिन हुआ क्या है, इसका ठीक उल्टा। दरअसल अक्टूबर महीने तक के आंकड़े निकलकर सामने आए हैं और स्क्रीन पर आप ये आंकड़े देख सकते हैं। ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था प्लस में जाना तो छोड़िए, उल्टा माइनस में 0.3% चली गई है, जो बहुत बड़ा फॉल है और इसने ब्रिटेन की शेयर मार्केट को तोड़कर रख दिया है और ब्रिटेन की Economy अपने घुटनों पर आ चुकी है पूरी तरीके से। ये बहुत बड़ा कोलैप्स है ब्रिटेन की Economy का और बताया जा रहा है कि 2024 की शुरुआत ब्रिटेन की बहुत बुरी होने जा रही है। इस फॉल की वजह से ब्रिटेन जो ऑलरेडी एक आर्थिक संकट के कगार पर है, उसकी Economy में बहुत बड़ा डिजास्टर होगा और ये पूरी तरीके से एक रिसेशन में चले जाएंगे, यानी कि एक ऐसी आर्थिक मंदी जिससे कि ये उबर ही नहीं पाएंगे। लेकिन अब आप सब लोग आश्चर्य में होंगे कि यार ऋषि सुनक जो कि इतना अच्छा प्राइम मिनिस्टर है, समझदार है और बहुत पढ़ा लिखा भी है, जो इकोनॉमिक्स को बहुत लंबे समय से समझता है, उसके राज में ऐसा कैसे हो सकता है? तो इसका कारण है सत्ता का लालच। दरअसल प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद शुरुआती छह से लेकर आठ महीनों में ऋषि सुनाक ने बहुत शानदार काम किया, ऐसे कड़े फैसले लिए जिसकी सराहना ना सिर्फ ब्रिटेन में बल्कि दुनिया भर में की गई। और एक बार को ब्रिटेन की GDP कुछ महीनों के लिए प्लस में दो ढाई परसेंट तक चली गई थी और कहा जा रहा था कि ये चार परसेंट को भी टच कर जाएगी। इतना शानदार काम किया था। लेकिन फिर अचानक से हुआ क्या? तो हुआ ये कि उसी समय एक सर्वे होता है। सर्वे में ये बताया जाता है कि जो प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनाक है उनकी रेटिंग थोड़ी थोड़ी गिर रही है। इसका कारण है बहुत ज़्यादा कठोर आर्थिक फैसले लेना, जिससे कि जो गरीब वर्ग है ब्रिटेन का उस पर बोझ पड़ा है, जिस वजह से जो पार्टी है उनकी कंजर्वेटिव पार्टी आने वाले अगले चुनाव को हार सकती है, जो अब से एक डेढ़ साल के बाद होना है। अब ये सुनते ही ऋषि सुनाक पैनिक में आ गए और फिर घबराकर इन्होंने ऐसे फैसले लिए जो ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ज्यादा बदतर थे। दरअसल सबसे बड़ा फैसला इनका ये था कि जो ब्रिटेन के कट्टर लोग हैं, जो ये मानते हैं कि जो व्हाइट लोग होते हैं, सफेद गोरे लोग होते हैं, यही दुनिया में बेस्ट हैं, इन्हें खुश करना चाहा। खुश कैसे किया कि जो ब्रिटेन में इमिग्रेशन हो रहा था, चाहे इलीगल हो चाहे लीगल हो, इस पर बहुत ज़्यादा सख्ताई करनी शुरू कर दी और इमिग्रेशन को बहुत ज़्यादा कम कर दिया। इससे असर क्या हुआ? तो इसका फ़र्क ये पड़ा कि ब्रिटेन में जो ऑलरेडी कई सारी कंपनियां काम कर रही थी, उन्होंने अपने प्लांट शिफ्ट करने शुरू कर दिए ब्रिटेन से यूरोप में। इसके अलावा जो बड़ी कंपनियां थी अमेरिका की, जिनकी प्लानिंग थी कि वो ब्रिटेन के अंदर अपनी फैक्ट्रियां लगाएंगी, अपनी कंपनियां लगाएंगी, उन्होंने भी अपने प्लान कैंसिल कर दिए। क्यों? क्योंकि ब्रिटेन के अंदर वर्क फोर्स लगातार घट रही है, खास करके जो स्किल्ड वर्क फोर्स है उसमें तो बहुत ज़्यादा कमी आ रही है। क्योंकि जो असल में ब्रिटेन के रहने वाले लोग हैं, जो मूल निवासी हैं, ना तो वो ज़्यादा पढ़ लिख रहे हैं, ना ही वो कोई स्किल सीख रहे हैं। ऐसे में जो स्किल्ड वर्कर हैं वो बहुत ही ज़्यादा कम संख्या में हैं और उनकी पूर्ति कौन करते हैं? विदेशी लोग जो भारत से आते हैं, चीन से आते हैं, अफ्रीका के देशों से आते हैं, वो सभी स्किल्ड वर्कर होते हैं और ब्रिटेन के लोगों की जगह भरते हैं, जिससे कि ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था रफ्तार पकड़ती है। लेकिन इन्होंने इलीगल इमिग्रेशन रोकने के चक्कर में लीगल पर भी कठोरता बरती और ब्रिटेन में वर्कफोर्स लगातार अब कम हो रही है, जिससे कि Economy भी डिजास्टर की तरफ बढ़ रही है। इसके अलावा एक दूसरा कदम इनका ये था कि शुरुआत में जो अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए कठोर ऐलान इन्होंने किए थे, आम जनता को खुश करने के लिए उन्हें रिवर्स करना शुरू कर दिया, वापस लेना शुरू कर दिया। और इसका असर अब क्या हो रहा है? ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था तो एक तबाही की तरफ बढ़ ही रही है, साथ ही ऋषि सुनाक की लोकप्रियता बहुत ही ज़्यादा निचले स्तर पर पहुंच चुकी है। आप जानकर हैरान होंगे कि इस समय 50 परसेंट से भी ज़्यादा ब्रिटिश लोग ऋषि सुनाक को कतई पसंद नहीं करते, भयंकर अलोकप्रिय हो चुके हैं वो ब्रिटेन में। इसीलिए आने वाले कुछ महीने ऋषि सुनाक के लिए बहुत क्रूशल हैं। अगर वो अपनी अलोकप्रियता को ख़त्म नहीं करते और ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था को पटरी पर नहीं लाते तो आप बिल्कुल भी आश्चर्य मत होइएगा जब उन्हें पीएम पद से बर्खास्त कर दिया जाए।
सो थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। देखो ये तो हो सकता है बैड न्यूज़ भी हो, लेकिन देखो इकोनॉमिक आप जानते हो तो आपको पता ही होगा कि ये जो अर्थव्यवस्था जो होती है किस किस आधार पे टिकी होती है, तो इसमें उतार चढ़ाव आते रहते हैं, कंटिन्यूसली ग्रो होती है तो थोड़ी बहुत डाउन भी होती है, वो बात सही है।
हाँ।
लेकिन उससे आ, हाँ जो सरकार करंट काम करते उसको लॉस्ट हो सकता है। रीजन वीडियो में आपको सारे जान लिए होंगे, लेकिन मेरे को लग रहा है कि ऋषि जी जो है वो कहीं ना कहीं सारी चीज़ें जो है कवर अप कर लेंगे, क्योंकि जो कठोर नियम बनाए होंगे, निर्णय लिए हैं, तो वो उन्हें ब्रिटेन की सरकार के लिए लिए या ब्रिटेन नागरिक के लिए लिए, सबसे ज़्यादा नागरिकों का ही देखा जाता है।
हाँ।
तो ये मेरे को लग रहा है धीरे धीरे करके फिर से अप आ जाएंगे, क्योंकि देखो ये सालाना नहीं होता है, क्वार्टरली होता है।
हाँ।
जो हमारी इकोनॉमिक रिपोर्ट, जो अर्थव्यवस्था की जो रिपोर्ट आती है वो हर बार क्वार्टरली आती है, मतलब तीन महीने में रिलीज होती है, तीन महीने का ही हिसाब किताब लगाया जाता है। लेकिन मेरे को लग रहा है कि अगले और तीन महीने के बाद अर्थव्यवस्था पासी जो नेगेटिव थोड़ी बहुत हुई वो पॉजिटिव हो जाएगी, क्योंकि कुछ चीज़ से सीखने को मिल जाता है और ठोकर जब हम खाते हैं तभी हमें सब कुछ समझ में आता है।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म और कई बार ऐसे मतलब फैसले ले लेते हैं तो थोड़ा बहुत मतलब Economy पर असर करता है, लेकिन फिर अ, हो जाता है।
कुछ चीज़ अच्छी करने के लिए वैसे भी रिस्क तो लेना ही पड़ता है, तो हो सकता है वैसा भी हो कि रिस्क लिया हो और फिर ऐसा लगा हो कि ये तो हम गलत जा रहे हैं, तो फिर से सही करने की कोशिश की हो, तो उसकी वजह से डिस्टर्बेंस होती है अर्थव्यवस्था को, ये आप अच्छे से जानते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि और डिस्टर्बेंस कभी कभार बहुत बड़ी भी हो जाती है, कभी कभार मायना उसका बहुत छोटा होता है, लेकिन कभी कभार बढ़ जाता है, तो उसकी वजह से हाँ सरकार के ऊपर उंगली उठ सकती है, सरकार में पसंद और नापसंद मन मुटाव हो सकते हैं। तो ये तो अब वहाँ पे इलेक्शन होंगे और इलेक्शन होने के बाद देखा जाएगा। और ज़्यादातर मैंने तो जनरली वर्ल्ड में बाकी कंट्री में ऐसा ही देखा है कि कभी कभी भी पाँच साल जैसे ही ख़त्म हो जाए तो दूसरी ही गवर्नमेंट आती है।
हाँ। हाँ, उसके बाद वो रिपीट नहीं होती, हमने तो ज्यादातर ऐसा ही देखा।
रिपीट तो ज़्यादातर मैं रशिया रशिया में तो वही रिपीट हो रहा है, चाइना में भी वही रिपीट हो रहा है, अब इंडिया में भी है।
हम्म। अब चाइना में डेमोक्रेसी भी
हाँ बाकी कंट्री में पाकिस्तान जैसे कंट्री है तो वहाँ पे तो पाँच साल नहीं लगते, डेढ़ दो साल ही लगते हैं।
<laughs> अब छह महीने में भी चला जाता है कोई।
डेढ़ दो साल में वहाँ तो पीएम भी गायब हो जाता है, वहाँ तक होता है।
<laughs> हाँ।
बाकी कंट्री का तो आपको अच्छे से जानते हो, लेकिन इकोनॉमिक तौर पे मैं मैं मानता हूँ, ये मैं मेरा खुद का मानना ऐसा है कि हो सकता है कि कुछ समय भाई ऐसा तो होता है, अप डाउन तो होता है, तो फिर आ, कभी ना कभी वो रिकवर हो ही जाता है, बट रिकवर होने में टाइम नहीं लगना चाहिए।
हम्म। हम्म।
यदि उसमें टाइम लग गया तो फिर ऋषि सुनक जी की अब सरकार गिर सकती है, ये पक्का है।
हाँ, फिर सरकार गिर सकती है।
मतलब इलेक्शन में यहाँ बाकी कंट्री में पाकिस्तान जैसा नहीं होता है भाई, डेढ़ साल में पीएम कोई गायब कर दो या जेल में डाल दो, वैसा नहीं होता है। वो लोग अच्छे हैं <laughs> तो Economy भी अच्छी हो जाएगी, आशा करते हैं। दूसरी बात है भाई, दिल थोड़ा दुख तो होता है क्योंकि ये हमारे मूल भारतीय के भारतीय हैं, तो भारत का भी नाम खराब ना हो तो अच्छी बात है।
हाँ।
लेकिन वो भाई पीएम के तौर पे इकोनॉमिकली उसको अच्छी नॉलेज है तो ठीक कर लेंगे, कोई बात नहीं।
हम्म।
आप भी बुरा मत लगाना, टेंशन मत लेना। वीडियो को यहाँ पे समाप्त करते हैं दोस्तों, फिलहाल हम आपसे विदाई लेते हैं, मिलते हैं और अगले वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।